हेलो दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारे online study channel Panwar study point पर। तो दोस्तों आज हम sport के टॉप 25 अति महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में बात करेंगे जो आपके हर बार परीक्षाओं में रिपीट होते हैं। इसलिए हर प्रश्न को आप बारीकी से समझें और ध्यानपूर्वक पढ़ें। ये सभी प्रश्न भारत में आयोजित सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए वीडियो को आप जरा भी स्किप ना करें क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल रहने वाला है। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। आपका पहला सवाल है, युकी भावरी का संबंध किस खेल से है? ध्यान से पढ़िए प्रश्न, क्योंकि ये सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। और मैं लास्ट में आपको पूछूंगा कि आपने 25 में से कितने प्रश्न सही किए, इसलिए मैं प्रश्न पढ़ूं उससे पहले आप उत्तर तैयार रखें, ठीक है। तो युकी भावरी का संबंध किस खेल से है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि युकी भावरी का संबंध किस खेल से है। तो आपको याद रखना है टेनिस से, ठीक है। युकी भावरी का संबंध किस खेल से है? तो आपको याद रखना है टेनिस से। अगला देखते हैं, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए प्रदान किए जाते हैं? ध्यान से बड़े प्रश्न को, अर्जुन पुरस्कार किस क्षेत्र में उत्कृष्टता, उत्कृष्टता के लिए प्रदान किए जाते हैं? तो आपको याद रखना है खेलकूद, ठीक है। किस क्षेत्र में? खेलकूद के क्षेत्र में। क्या पुरस्कार, कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? अर्जुन पुरस्कार। अगला देखते हैं, डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? ध्यान से पढ़िए प्रश्न को, सभी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि डीसीएम ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है। तो आपको याद रखना है फुटबॉल, ठीक है। कौन सी ट्रॉफी? डीसीएम। किस, किस खेल से संबंध है? फुटबॉल, ठीक है, फुटबॉल से संबंधित है डीसीएम ट्रॉफी। अगला देखते हैं कि माइकल फेल्पस किस खेल से संबंधित है? माइकल फेल्पस किस खेल से संबंधित है? तो आपको याद रखना है तैराकी, ठीक है। माइकल फेल्पस किस खेल से संबंधित है? तो आपको याद रखना है तैराकी। अगला देखते हैं कि अर्जुन पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ? अर्जुन पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ? तो आपको याद रखना है 1961 में, ठीक है। अर्जुन पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ? तो 1961 में। 1961 में कौन सा पुरस्कार प्रारंभ हुआ? तो आपको याद रखना है अर्जुन पुरस्कार। अगला देखते हैं कि सर डॉन ब्रैडमैन ने किस खेल में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की? ध्यान से बड़े प्रश्न को एक बार फिर से कि sir Don man, sir Don Bradman ने किस खेल में अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की थी? तो वह थे, वह खेल था क्रिकेट। क्रिकेट में सर जॉन ब्रैडमैन ने अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त की थी। किस खेल में? क्रिकेट। किसने प्राप्त की थी? सर, सर डॉन ब्रैडमैन ने।
अगला देखते हैं कि भारत के किस निशानेबाज ने लंदन ओलंपिक खेलों 2012 में रजत पदक जीता था। ठीक है, तो भारत के किस निशानेबाज ने लंदन ओलंपिक खेलों में 2012 में रजत पदक जीता था? तो आपको याद रखना है वह कौन सा निशानेबाज था? तो था विजय कुमार। ठीक है, भारत का विजय कुमार निशानेबाज ने लंदन ओलंपिक खेलों में 2012 में रजत पदक जीता था। कौन था? विजय कुमार। ठीक है, और खेल कौन सा था? निशानेबाज। अगला देखते हैं कि स्पर्श रेखा किस खेल से संबंधित है। ध्यान से पढ़िए प्रश्न को कि स्पर्श रेखा किस खेल से संबंधित है, तो सीधा पता चल रहा है कबड्डी। ठीक है, स्पर्श रेखा किस खेल से संबंधित है, तो आपको याद रखना है कबड्डी। अगला देखते हैं कि ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस 2012 के पुरुष एकल विजेता कौन थे, कौन है? ध्यान से पढ़िए प्रश्न को कि ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस 2012 के पुरुष एकल विजेता कौन थे? ठीक है, तो वह थे नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच जो ऑस्ट्रेलिया ओपन ओपन टेनिस 2012 के पुरुष एकल विजेता थे। ठीक है, कौन थे? नोवाक जोकोविच। अगला देखते हैं थ्री सेकेंड किस खेल से संबंधित है? थ्री सेकेंड किस खेल से संबंधित है? तो आपको याद रखना है बास्केटबॉल। ठीक है, बास्केटबॉल खेल है जहां पर थ्री सेकेंड नियम संबंधित है। ठीक है, थ्री सेकेंड की किस खेल से संबंधित है? तो आपको याद रखना है बास्केटबॉल। अगला देखते हैं कि ईरानी कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? ध्यान से पढ़िए प्रश्न को एक बार फिर से कि ईरानी खेल का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? तो आपको याद रखना है किस खेल से है, तो क्रिकेट। ठीक है, ईरानी कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से है? तो आपको याद रखना है क्रिकेट। अगला देखते हैं कि सानिया मिर्जा निम्नलिखित में से किस खेल के लिए चर्चित है? ठीक है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सानिया मिर्जा निम्नलिखित में से किस खेल के लिए चर्चित है? तो आपको याद रखना है लान टेनिस। ठीक है, सानिया मिर्जा निम्नलिखित में से किस खेल से किस खेल के लिए चर्चित है? तो आपको याद रखना है लान टेनिस। अगला देखते हैं कि अपर कप या अपर कट किस खेल से संबंधित है? अपर कट किस खेल से संबंधित है? तो आपको याद रखना है बॉक्सिंग। ठीक है, अपर कट किस खेल से संबंधित है? तो आपको याद रखना है बॉक्सिंग। अगला देखते हैं कि खो खो में कितनी क्रॉस लेंस होती है? खो खो में कितनी क्रॉस लेंस क्रॉस लेंस होती है? तो आपको याद रखना है आठ। किसमें? खो खो में कितनी होती है क्रॉस लेंस? आठ। अगला देखते हैं कि हॉकी का जादूगर किसे माना जाता है या किसे कहते हैं। 99% लोगों को पता ही होगा कि हॉकी के जादूगर किसे कहा जाता है और ये बहुत बार प्रश्नों में पूछा जाता है, बहुत बार पूछा जाता है कि हॉकी का जादूगर किसे माना जाता है, तो आपको याद रखना है वह था मेजर ध्यानचंद, जिन्हें हॉकी के जादूगर के नाम से जाने जाते हैं। अगला देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन हॉकी का खिलाड़ी नहीं है। निम्नलिखित में से कौन हॉकी का खिलाड़ी नहीं है? तो पृथ्वीपाल नहीं, पृथ्वीपाल है, अशोक कुमार है, बलवीर सिंह है, तो जेपीएस रामचंद नहीं है। ठीक है, तो आपका उत्तर हो जाएगा J G S Ramchand. G S Ramchand है जो हॉकी का खिलाड़ी नहीं है। कौन नहीं है? G S Ramchand. अगला देखते हैं किस खिलाड़ी को वर्ष 2012 का राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान प्रदान किया गया था। ध्यान से पढ़िए प्रश्न को कि किस खिलाड़ी को 2012 का राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान प्रदान किया गया था, तो वह कौन था? योगेश्वर दत्त। ठीक है, किस खिलाड़ी को वर्ष 2012 में 12 का राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान किया गया था, तो सम्मान प्रदान किया गया था, तो आपको याद रखना है योगेश्वर दत्त। ठीक है, योगेश्वर दत्त थे जो 2012 का राजीव गांधी खेल रत्न सम्मान प्रदान किया गया था। अगला देखते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के सदस्य कौन है या ओलंपिक सदस्य समिति के अध्यक्ष कौन थे? ध्यान से बड़े प्रश्न को एक बार फिर से कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष कौन है, तो आपको याद रखना है जैक्स रोगे। ठीक है, जैक्स रोगे है जो अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के अध्यक्ष है। कौन है? जैक्स रोगे। अगला देखते हैं कि लंदन में 2012 में आयोजित 30वें ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक किस देश ने जीते? ध्यान से पढ़े प्रश्न को कि लंदन में 2012 में ओलंप आयोजित 30वें ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक किस देश ने जीते? वह देश था अमेरिका, जिसने लंदन में 2012 में आयोजित 30वें ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते। वह देश था कौन सा? अमेरिका। अगला देखते हैं कि कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है। कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो आपको याद रखना है राष्ट्रीय खेल है आइस हॉकी। ठीक है, किसका? कनाडा का। क्या कौन सा खेल है? राष्ट्रीय खेल है आइस हॉकी। अगला देखते हैं कि संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है। संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो आपको याद रखना है बेसबॉल। ठीक है, बेसबॉल किस देश का राष्ट्रीय खेल है ये भी पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना है संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल है क्या है? बेसबॉल। अगला देखते हैं कि भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो हॉकी। ठीक है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी। अगला देखते हैं कि जापान का राष्ट्रीय खेल क्या है? जापान का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो आपको याद रखना है जूडो। ठीक है, जूडो है जो जापान का राष्ट्रीय खेल है। क्या है? जूडो। अगला देखते हैं कि पोलो खेल का प्रचलन भारत के किस राज्य में हुआ? ध्यान से पढ़े प्रश्न को कि पोलो खेल का प्रचलन भारत के किस राज्य में हुआ? तो आपको याद रखना है मणिपुर। ठीक है, किस खेल का प्रचलन? पोलो खेल का प्रचलन किस राज्य में हुआ? तो आपको याद रखना है मणिपुर में। अगला देखते हैं कि भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने प्रारंभ किया? भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने प्रारंभ या किसने प्रारंभ किया? तो आपको याद रखना है तुर्क ने। ठीक है, भारत में पोलो खेल का प्रचलन किसने प्रारंभ किया? तो आपको याद रखना है तुर्क ने। ठीक है, तो दोस्तों आपने कितने प्रश्न सही किए 25 में से, वो हमें सच सच जल्दी बताएं। और अगर आप अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद।